स्वागयत आप सभी का मोटिवेशनिल कहानियों में आज की कहानी का सीर्षक है मन का भ्रम पुराने जमाने की बात है जब राजाओं का शासन हुआ करता था उस समय लूट पार्ट चोरी चकारी नहीं हुआ करती थी इसी समय में एक राजा हुआ करते थे और उनके राज़े में बड़ी शानती थी मगर समय जाते जाते लूट पार्ट चोरी चकारी बढ़ने लग दे उसके राज़े में भी चोर उचके बढ़ गए वह लोगों को लूटते परिशान करते यह देखकर याद राज़ा को एक युक्ति सुची और उसने अपने राज़े में चोर उचकों से बचाओ करने के लिए एक अलग सेना बना दी उस सेना को सभी गाओं में भीज दिया और सेना की वेशबुशा भी अलग कर दी मतलब उनका एक ड्रेस कोड फाइनल कर दिया जिससे लोग उन्हें पहचान सके और बेज़ी जग अपने बात कह सकें अब तो चोर उचकों के सामत आ गए सेनिक रात में गस्त लगाते और चोरों को पकड़ लेते लोग आराम से सेनिक के पास जाते और सारी बात बताते ये देख चोर गबर आ गए परंतु चोरों में एक चोर बड़ा होशियार था उसने सभी चोरों से कहा कि लोग बेवकूफ हैं वे इस बेशबूशा से मतलब ड्रेस कोड से अपने आपको सुरक्षित मानते हैं क्यों न हम ऐसी ही बेशबूशा बना ले ये बात सबको समझ में आ गई सबने एक एक वैसी ही ड्रेस बनवाली बेशबूशा बनवाली अब क्या था हर गाउमें ओं पहुंच गए रात को आराम से गुमते लोग मिलते बहुत आदर करते उन्हें अपना हाल बताते चोर रात को बड़े आराम से चोरी करते और दिन में उन्हीं की फरियात सुनते चोरों की जिंद की मान-समान के साथ मस्त कटने लगती अब इस कहानी से हमको क्या सार मिलता है आज के हाल में यही चीज़ देखने को मिलती है कि कितने ही लोग साधू और सुरक्षा वालों के वेश में हमें मुर्ख बना रहे हैं हम अमारे मस्तिक्स में पड़ी तश्वीर के कारण उन्हें नहीं पहचान पा रहे हैं हम साहता और ज्यान की उमीद से हाथ बढ़ाते हैं और वे हमें ही खाली कर देते हैं समझने का समय आ गया है नहीं तो एक दिन दुख और चिंता के सिवाए कुछ नहीं बचेगा वे अपने नाम पर हम कुछ भी करवा लेते हैं, हमसे कुछ भी करवा लेते हैं, जिससे हमारा शोषण ही होता है अत्य है, सही गलत को पहचाने और अपनी मानसिक और आर्थिक चसी से बचे आज के युग में बहुत सो समझ के हमको आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि इस तरह की वेशबुशायंस देख करके अपन भी मानसिक तोर पे उनके गुलाम बन जाते हैं हमको जागरुक रहना जरूरी है, यही इस कहाने की बहुत बड़ी सीख है, धन्यवाद